NPS और Mutual Fund दोनों ही मार्केट रिलेटेड स्कीम्स हैं। कहाँ ज़्यादा पैसा बनेगा और कहाँ ज़्यादा टैक्स लगेगा, सब जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो यहाँ पर हम बात करते हैं पहले NPS की। NPS में टीयर 1 और टीयर 2 दो तरीके के अकाउंट होते हैं, लेकिन जिसके पास टीयर 1 अकाउंट होता है वही टीयर 2 अकाउंट भी ओपन कर सकता है। यहाँ हम ज़्यादा बात करेंगे टीयर 1 अकाउंट की। अब NPS में कई मॉडल हैं, जैसे कि all citizen model, government sector model, corporate model. तो यहाँ पर हम ऑल सिटीजन मॉडल को कंपेयर करेंगे Mutual Fund से, क्योंकि ऑल सिटीजन मॉडल में कोई भी इंडिविजुअल इन्वेस्ट कर सकता है, जबकि गवर्नमेंट मॉडल और कॉर्पोरेट मॉडल में गवर्नमेंट सेक्टर में करने वाले एम्प्लॉय या कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करने वाले लोग ही इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब बात कर लेते हैं Mutual Fund की। Mutual Fund में दो तरीके की स्कीम्स होती हैं, ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड। तो यहाँ पर ओपन एंडेड स्कीम देख लेते हैं। यहाँ पर स्कीम में कभी भी एंटर किया जा सकता है और कभी भी स्कीम से एग्जिट किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम NPS के ऑल सिटीजन मॉडल को Mutual Fund के ओपन एंडेड स्कीम से कंपेयर करेंगे। NPS में रेजिडेंट हो नॉन रेजिडेंट हो कोई भी इसमें इन्वेस्ट कर सकता है। HUF के नाम से NPS में खाता नहीं खुल सकता है। वहीं Mutual Fund में रेजिडेंस नॉन रेजिडेंस के साथ साथ HUF वाले भी इसमें खाता खुलवा सकते हैं। जहां तक एज का सवाल है, NPS में 18 साल से 70 साल तक के लोग ही इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन Mutual Fund में ऐसा कोई दायरा नहीं है, उसमें किसी भी एज ग्रुप के लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इवन माइनर के नाम से भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। NPS एक रिटायरमेंट प्लान की तरह है, ओल्ड एज में एज अ सिक्योरिटी इसको देखा जा सकता है। Mutual Fund को आप किसी भी गोल के लिए अपना सकते हैं, चाहे तो आप इसको रिटायरमेंट फंड के तौर पर देख सकते हैं या किसी और गोल के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं सेफ्टी की। तो यहाँ पर मैं सेफ्टी NPS की थोड़ी सी ज़्यादा मानूंगा, क्योंकि वहाँ पे कुछ एक क्राइटेरिया लग जाता है इक्विटी के ऊपर आप कितना इन्वेस्ट करते हैं और ये सब चीज़ें। दोनों ही मार्केट बेस्ड स्कीम है तो रिटर्न वेरी करेगा, कोई फिक्स रिटर्न नहीं है। अब बात करते हैं लिक्विडिटी की। तो NPS में आपका पैसा जो है वो लॉक हो जाता है एक तरीके से, और 60 साल के बाद ही उसे आप निकाल सकते हैं, वो भी 60% एक बार में और 40% आपको एन्युटी लेनी पड़ती है वो उन पैसों की, ताकि आपको मंथली पेंशन कुछ मिल पाए उन पैसों से। और वो पेंशन कितनी होगी ये सारा कुछ डिपेंड करता है आपके उस जमा हुए कॉर्पस पे। वहीं Mutual Fund में आपको पूरी आज़ादी होती है कि आप अपना टोटल कॉर्पस कब निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, क्या यूज़ करते हैं, उसका टोटल अप टू you. अगर आप 60 साल से पहले अपना कुछ अमाउंट निकालना चाहते हैं तो केवल 20% ही आप उससे निकाल सकते हैं, 80% को आपको एन्युटी में कन्वर्ट करना ही पड़ेगा। और अगर बीच में आपको पैसे की जरूरत होती है, जिसके लिए आप उस स्कीम से एग्जिट तो नहीं करना चाहते हैं लेकिन कुछ अमाउंट विड्रॉल जरूर करना चाहते हैं, जैसे कि बच्चों की पढ़ाई हो गई, शादी हो गई, इलनेस हो गया, घर खरीदना हो गया, ऐसी कुछ लिमिटेड कंडीशंस के साथ ही आप अपने टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन का 25% तक विड्रॉल कर सकते हैं। और ऐसा आप अपनी पूरी सर्विस में सिर्फ 3 बार ही कर सकते हैं। और उसके लिए भी 3 साल कम से कम आपकी सर्विस होनी चाहिए, आपका योगदान NPS में रहना चाहिए। और अगर कोई 60 साल का व्यक्ति NPS में कंट्रीब्यूट करना चाहता है तो उनके लिए भी 3 साल का एटलीस्ट लॉक इन है। 3 साल बाद ही वो अपना पैसा विड्रॉल कर पाएंगे, 60% वो उसमें से विड्रॉल कर पाएंगे और 40% की उनको भी एन्युटी बनवानी पड़ेगी, जिसका पेंशन के रूप में उनको भुगतान होगा। अगर इस बीच सब्सक्राइबर की डेथ हो जाती है तो जो भी नॉमिनी है वो लमसम पैसा ले सकते हैं, या फिर उनके पास ऑप्शन है कि वो पेंशन भी स्टार्ट करवा सकते हैं। NPS account को मैक्सिमम 75 ईयर तक ही चला जा सकता है, वहाँ से कंपलसरी एग्जिट होना ही पड़ेगा। जबकि Mutual Fund में ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, आपका जब तक मन है आप उसे कंटिन्यू करिए, आप जब उसे मैच्योर करना चाहते हैं आप मैच्योर कर सकते हैं। अब बात करते हैं फंड मैनेजर्स की। उन फंड को कौन मैनेज करेगा जो आपको पेंशन मिलेगी, जो आपको 40% अमाउंट की जो आप एन्युटी लेंगे उस एन्युटी को कौन मैनेज करेगा, कौन आपको पेंशन देगा। ऐसे में 7 नाम हमारे पास हैं जो उस 40% के अमाउंट को एन्युटी प्लान में कन्वर्ट करते हैं। वो नाम कुछ इस तरीके से हैं: HDFC pension management, ICICI Prudential pension fund management company limited, Kotak Mahindra pension fund limited, LIC pension fund limited, SBI pension fund private limited, UTI retirement solution limited, Aditya Birla Sun Life pension management limited. आपके पास इन सातों में से कोई एक चुनने की चॉइस है, आप किसी को भी चुन सकते हैं जो आपको लगता है कि ये बेहतर रिटर्न या ज़्यादा सिक्योर है और वही आपको पेंशन प्रोवाइड करें, तो आप इनमें से एक को चुन सकते हैं। बल्कि Mutual Fund में आपके पास फंड हाउसेस की मल्टीपल चॉइसेस है, 45 प्लस I think इतने ऑप्शंस हैं उसमें, आप उसमें से चुन सकते हैं कि आप किस फंड हाउस के साथ जाना चाहते हैं। इन दोनों ही स्कीम में अगर आपको किसी फंड हाउस की सर्विस या स्कीम पसंद नहीं आ रही तो दोनों ही स्कीम्स में आप इसको स्विच करके कोई दूसरा फंड हाउस चूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी बाउंडेशन आ जाती है NPS में, जैसे कि आपको 40% अपनी एन्युटी में कन्वर्ट करना पड़ता है कॉर्पस का 40%, और Mutual Fund में आपके पास ये फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि अगर आप समझते हैं कि मैं अपने कॉर्पस को ऐसा कहाँ स्मार्टली इन्वेस्ट करूँ कि जहाँ से मुझे एक फिक्स रिटर्न हर महीने आता रहे, और वो रिटर्न ऑब्वियसली NPS से थोड़ा ज़्यादा ही आप उम्मीद कर सकते हैं, तो ये आप अपनी समझ के अनुसार इन दोनों में देख सकते हैं कि कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा। Mutual Fund में आप पेंशन के लिए SWP की तरफ भी जा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा ऑप्शन है। नहीं देखी वीडियो तो आप देख सकते हैं SWP क्या है। SWP में मुझे क्या लगता है कि अगर आप स्मार्टली चलेंगे तो आप पेंशन की रकम को उसमें बढ़ा भी सकते हैं, और जितना अमाउंट आपको ज़रूरत है उतना करिए, उतना निकालिए, बाकी पैसे को बढ़ते रहने दीजिए। अब यहाँ पे टैक्सेशन की बात कर लेते हैं। मान लेते हैं NPS में आपको भी 1.5 लाख की छूट मिलती है। Mutual Fund में आप अगर आप ELSS में इन्वेस्ट करते हैं तो ELSS में भी 1.5 लाख रुपए तक का आपको डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 80C के, लेकिन ELSS में छूट का प्रावधान तभी है जब आप इसमें कम से कम 3 साल के लिए बने रहेंगे। वहीं NPS में आपको हर साल 1.5 लाख रुपए तक की छूट अंडर सेक्शन 80CCD 1 के तहत आपको एक फाइनेंशियल ईयर में 1.5 लाख तक की छूट मिलेगी, और अंडर सेक्शन 80CCD 1B के अंडर आपको एडिशनल 50,000 रुपए की छूट भी NPS में मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में आपने देखा होगा कि किस तरीके से NPS काम करता है और किस तरीके से Mutual Fund, और इन दोनों स्कीम्स में से आपके लिए क्या बेहतर है, कहाँ पे निवेश करना ज़्यादा सही रहेगा, ये आप खुद भी देख सकते हैं। लेकिन मेरी एक सलाह ये है, अगर आप हायर टैक्स ब्रैकेट में हैं तो कुछ हिस्सा अपना NPS में भी ज़रूर डालें, इससे आपको टैक्स में बेनिफिट मिलेगा। और Mutual Fund में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हर एक चीज़ को ध्यान से पढ़िए। जो लाइन वो बहुत तेज़ तेज़ कह के निकाल देते हैं अपने एडवर्टीजमेंट में से, उसको प्लीज़ स्लो करके पॉज करके सुनिए, पढ़िए, उसके बाद डिसीजन लीजिए। उम्मीद करता हूँ आज का ये Mutual Fund और NPS में कंपैरिजन आप लोगों को पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में या लाइक डिसलाइक करके भी मुझे बता सकते हैं। मेरा नाम है अमित ढोंडियाल और मैं मिलता हूँ आपसे अगली किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you.